नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल lpatel में। जैसे कि आप देख रहे होंगे, हम हैं अभी गेहूं के प्लॉट में और आज हम बात करेंगे कि पहले पानी में गेहूं में क्या सावधानियां रखनी है जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा उपज ले सकें। काफ़ी किसान भाइयों के अंदर ये प्रॉब्लम अभी फ़िलहाल में चल रही है कि कुछ कमियां हैं जिस कारण से वो अच्छी उपज नहीं ले पा रहे हैं। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि कैसे हम एक बेहतरीन उत्पादन ले सकें हमारे गेहूं का, वो भी इनिशियल स्टेज में कुछ सावधानियां रखकर। काफ़ी किसान भाई बोलेंगे कि यार वो तो उसके लिए तो लास्ट स्टेज चाहिए, पर मैं ये मानता हूं कि गेहूं में सबसे ज़्यादा ज़रूरी अगर कोई स्टेज है तो वो है टिलरिंग स्टेज। जितनी ज़्यादा कल्ले होंगे, जितना ज़्यादा फुटाव होगा, उतना ज़्यादा उपज आएगी। तो आज जैसे थोड़ा सा ठंड हमारे यहाँ चालू हुआ है तो देख सकते हो आप, बिंदकियाँ चालू हो गई है। ये सबसे खूबसूरत नज़ारा होता है हमारे गेहूं की फसल के लिए। और जैसे कि आप देख रहे होंगे कि इस प्लॉट में अभी तक हमने पानी नहीं दिया है। ये पलेवा करके, मतलब पहले बो दिया गया, पहले पानी दिया गया, फिर बो दिया गया, उसके बाद ये गेहूं उगे हैं। और इनकी जो टिलरिंग स्टेज है, मतलब टिलर्स बनने की स्टेज जो है वो स्टार्ट हो गई है। जैसे आप देख सकते हो इसमें ये कल्लों का फुटाव चालू हो गया है। अब इसमें हम कल से पानी लगाएंगे। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ भारी मिट्टी है, जैसे हैवी सॉइल है, वहाँ पर गवर्नमेंट जो कहती है कि क्राउन रूटिंग के टाइम पे, मतलब जब रूट डेवलप होना चालू हो जाए डबल से कि दूसरा कल्ला हेड़ना है, उस टाइम पे अगर आप पानी दोगे तो ज़्यादा टिलर्स निकलेंगे। पर हमारी मिट्टियाँ क्या है, थोड़ी सी हैवी स्ट्रक्चर है, मतलब हैवी वाली मिट्टी है, तो इसमें क्या होता है उस टाइम अगर हम देते हैं तो थोड़ा पीलापन आने लगता है। तो उसको अवॉइड करने के लिए हम थोड़ा सा टिलर्स निकलने लगते हैं, उस स्टेज में पानी देते हैं। जिन भी किसान भाइयों के साथ भारी मिट्टी वाली प्रॉब्लम है वो इस स्टेज में पानी दें जब उनके टिलर्स उन्हें कहीं कहीं पर दिखना चालू हो जाए। ऐसा नहीं है कि ये सभी पौधों में टिलर्स स्टार्ट हुए हैं, मैं एग्जांपल दिखा देता हूँ। इसमें स्टार्ट हुआ है लेकिन ये पौधा अभी स्ट्रेट है, ये वाले में स्टार्ट हुआ है, ये स्ट्रेट है, तो मतलब इनमें स्टार्ट हो रहा है। तो अपन इस स्टेज पे पानी देंगे तो इनको बहुत बेहतरीन रिस्पॉन्स मिलेगा। दूसरी बात, आपको इसमें सावधानी रखनी है कि जिन किसान भाइयों ने सूखे में बोया है वो लोग क्या करें, चारा मार पहले डाल दें फिर पानी लगाएं। उससे क्या होगा कि आपका जो जितना भी चारा गेहूं के साथ उगा हुआ है वो Urea नहीं खाएगा, आपने जो खाद दी है वो नहीं खाएगा, और वो डायरेक्ट आपके पौधे पे लगेगा तो ज़्यादा लंबे समय तक पौधे को असर करेगा। हालांकि जब आप चारा मार डालेंगे तो उससे दिक्कत आएगी पौधे के ऊपर, लेकिन उसको भी रिकवर ये कर लेगा गेहूं धीरे धीरे करके, क्योंकि जो दवाइयाँ हैं जो इसमें चारा मार जो डलती है वो उतनी इफेक्टिव नहीं है कि मतलब बहुत ज़्यादा नुकसान करे।
अब हम बात कर लेते हैं कि जिन किसान भाइयों ने पलेवा किया हुआ है वो लोग अभी शुरू में कुछ भी नहीं डालें। शुरू में इसलिए नहीं डालें क्योंकि अभी तो उसके में चारा है ही नहीं। जैसे आप देख सकते हो इस प्लॉट में चारा नहीं है, लेकिन जैसे ही इनमें पानी लगेगा ये वाला, फिर इसके अंदर चारा पैदा होना चालू हो जाएगा। <clears throat> जब चारा पैदा होना चालू हो जाएगा तो इस टाइम पे आपको फिर इसमें पानी के दस से बारह दिन बाद स्प्रे करना रहेगा। तो नमी का आपको विशेष ध्यान रखना है। अगर आपके यहाँ पे आठ दिन में नमी उड़ जाती है तो आठवें दिन पे करना है, अगर दस बारह दिन में नमी उड़ती है तो दस बारह दिन में करना है, लेकिन स्प्रे ज़रूर करना है, क्योंकि अगर आप चारे से नहीं बचाओगे तो बीस प्रतिशत तक की उपज आपकी कम हो जाती है। अब तीसरी प्रोसेस आती है कि हमें Urea डालते समय क्या क्या चीज़ें डालनी हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा टिलर्स निकलें। तो सबसे पहली बात तो है कि अगर टिलर ज़्यादा निकालने हैं तो जिंक का उपयोग आपको करना है। आप तीन प्रकार के जिंक है जिनका उपयोग कर सकते हैं। जिंक सल्फेट जो कि तैंतीस परसेंट मोनोहाइड्रेट आता है, पाँच किलो प्रति एकड़ डलता है। वैसे चार किलो का आजकल डोज आता है जो तैंतीस परसेंट है उसका, इक्कीस परसेंट वाले का पाँच किलो आता है। दूसरा जिंक आता है जिंक ई डी टी ए जो कि ढाई सौ ग्राम एकड़ डलता है, जिसके अंदर बारह percent E D T A form का जिंक होता है, उसे भी आप Urea में मिला के फेंक सकते हैं। तीसरा जिंक आता है नैनो जिंक, जो कि जिंक कोडिंग कर सकते हो आप, मतलब उसमें Urea में उसको डाल दो, सब लिक्विड टाइप का आता है, वाइट कलर का, जिनेट्रा नाम से काफ़ी ज़्यादा चलता है, जिंक नाम से भी चलता है, सल्फर मिल्स का भी आता है। तो ये जिंक को भी आप कोडिंग करके इसके Urea के ऊपर फेंक सकते हैं। तो दो चीज़ों आपको डालनी है जिससे कि ज़्यादा अच्छे टिलर्स निकलेंगे। पहला है जिंक और दूसरा जो है वो है ह्यूमिक एसिड। ह्यूमिक एसिड क्यों डालनी है उसका भी मैं आपको कारण बता देता हूँ। दो साल से मैं प्रैक्टिकल कर रहा था, जिस खेत में मेरे पौधे बिल्ले थे वहाँ पे हमने ह्यूमिक एसिड डाला। ह्यूमिक एसिड का बेसिकली काम होता है जड़ तंत्र के विकास के लिए, लेकिन क्या होता है कि हमारे गेहूं के साथ ये चीज़ है कि जितनी जड़ें बढ़ती है उतने कल्ले इसके निकलते चलते हैं। मतलब आपकी जड़ बढ़ी तो कल्ले का डेवलपमेंट बढ़ता चला जाएगा। तो जैसे जैसे आप जड़ बढ़ाओगे वैसे वैसे इसके कल्ले बढ़ते हैं। तो आप जितना ज़्यादा इसमें ह्यूमिक एसिड की मात्रा ऐड करेंगे इसके कल्लों का फुटाव उतना ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये विशेषता उनके लिए है जिनके यहाँ फसल बिल्ली हो चुकी है। अगर वो डालें ह्यूमिक एसिड तो ज़्यादा महंगा ना डालें, सस्ता वाला ह्यूमिक एसिड डालें। क्यों? क्योंकि ह्यूमिक एसिड के अंदर दो चीज़ें होती है, एक खुद ह्यूमिक एसिड होता है, उसके साथ में पोटाश की मात्रा होती है। जो पोटाश की मात्रा होती है वो भी जड़ तंत्र को मजबूत सशक्त बनाने में काम करती है, तो दोनों से उसको फ़ायदा होता है। तो ये दो चीज़ें आपको डालनी है, एक डालना है जिंक, दूसरा डालना है ह्यूमिक एसिड। ह्यूमिक एसिड को डालने के लिए सबसे सही तरीका है कि आप ह्यूमिक एसिड की कोटिंग करें। कोटिंग ऐसे करें कि जो Urea रहती है उसके ऊपर जैसे लिक्विड है तो उसको पूरा अच्छे तरीके से मिला दें, या फिर थोड़ा सा पानी लेके जो आपकी नॉर्मल वाली ह्यूमिक एसिड है उसको मिला के पूरा उसे काला कर दें Urea से।
तो Urea पूरी ब्लैक हो जाएगी। फिर उसे आप डालेंगे तो Urea जो है वो स्लोली रिलीज़ होगा, जिससे कि आपको लंबे समय तक Urea का मतलब भोजन मिलता रहेगा हमारे पौधों को, और जो आपको रिजल्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। अभी आज की स्टेज जैसे आप देख रहे हो, ज़्यादा खेत हमारा भरा हुआ नहीं है, काफ़ी जगह खुली खुली है, लेकिन हमें विश्वास है कि हम कवर करवा लेंगे। तो उसके लिए हमने यही प्रोसेस करी है कि इसके अंदर हम डालेंगे जिंक सल्फेट मोनोहाइड्रेट तैंतीस परसेंट वाला, मेरे को ज़्यादा बेस्ट वही लगता है। उसके साथ में हम ऐड करेंगे इसमें जो सेकेंड डोज डालेंगे वो ह्यूमिक एसिड का डालेंगे। दोनों को डालने के बाद हम इनमें पानी चलाएंगे और पानी चलाने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि हमारे यहाँ पर क्या स्थिति रही हमारे प्लॉट की। क्या है कि जैसे जैसे इसमें पानी चलेगा टिलर्स जो हैं वो बढ़ते चले जाएंगे और एक समय ये आएगा कि ये पूरा एरिया जो है ये कवर कर लेगा। जहाँ जहाँ पे चारा मार <coughs> पहले लोग डाल रहे हैं वो लोग ये सावधानी ज़रूर रखें कि उसके अंदर वो ह्यूमिक एसिड मिला दे। ह्यूमिक एसिड मिलाने से ये फ़ायदा रहेगा कि अगर डबल आपकी चारा मार कहीं पे डलती है, मतलब दो बार एक जगह पे डलती है, तो आपको जलन की शिकायत नहीं आएगी और आपके जो पौधे हैं वो बच जाएंगे। तो थोड़ा सा ये सावधानी भी आप रख सकते हैं।